Hi everyone, welcome back to my channel Pushpa Singh all in one channel. आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और ये जो ब्लॉग है ये मैं गांव आई हूँ, मेरे पोते का मुंडन संस्कार था और तो मुंडन संस्कार तो कंप्लीट हो गया, बट function के बाद जो गिफ्ट मिलते हैं या जो हमारे रूम मेसी हो जाते हैं तो उसको कैसे अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज्ड करें, तो ये वीडियो इसी पे आधारित है। और कुछ बाबू का जो है मुंडन संस्कार जब हुआ था वहाँ का थोड़ा सा क्लिप शेयर करूँगी। आई आशा करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। तो चलिए वीडियो में बने रहिएगा और मेरे चैनल पे जो नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर दीजिएगा और बेल आइकन जो है वो ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं। सबसे पहले ये आ, मैंने रॉड लगवाया अपने रूम के सामने और ये फ्रंट वाले पे आ, क्योंकि यहाँ था नहीं, तो इस बार जब आ, घर का जो हो, हुआ है तो उसको मैंने यहाँ से इसको करवाया। और यहाँ पे जो है ये बालकनी में मेरी ये जाली लगी हुई है, क्योंकि यहाँ पे बंदर बहुत आते हैं। तो जब ये नहीं था तो बंदर इधर इस एरिया में आके पूरा गंदा वगैरह करते थे, काफ़ी गंदगी हो जाती थी। तो इसको मैंने इस तरह से ये जाली करवा दिया, तो थोड़ा सा ये सेपरेट हो गया है। तो अब मैं आपको रूम दिखाती हूँ। तो ये है मेरा रूम। मैंने अभी जो है अपना बिस्तर जो है वो सही कर दिया है और ये जो है ब्रीफकेस मैं सही कर रही थी, तो तभी आइडिया आया। और ये सारे जो गिफ्ट्स वगैरह मिले हैं इस तरह से सारे हैं, तो अभी इसको मैं ऑर्गेनाइज्ड करूँगी और कुछ टिप्स भी बताऊँगी कि कितनी जल्दी से हम अपने आफ्टर function हम अपनी चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। तो चलिए दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले अपने जो यहाँ से मैं कपड़े ले गई थी गांव के लिए, तो उसको पहले मैं अरेंज करूँगी ताकि आधा काम मेरा ख़त्म हो जाए। क्योंकि जो कपड़े हमारे होते हैं जो function में हम पहनते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं और उसको ऑर्गेनाइज्ड करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो जैसे ही function ख़त्म हो सबसे पहले हम अपने कपड़ों को एक जगह ट्रॉली वगैरह में रख देना चाहिए। इससे बहुत ही आसानी होगा और हमारे जो कपड़े हैं बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड हो जाते हैं और बाद में फिर उसको ढूंढ के रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और जहाँ भी हम उसको ले जाना चाहें तो उसको हम ले जा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये जो है जो मुझे यहाँ लाना है गोरखपुर, उसको मैंने यहाँ लगा दिया है। और अभी जो मेरे हाथ में जो कपड़े हैं उसको मुझे वहीं रखने हैं, तो उसको मैं अपनी अलमारी में रख दूँगी।
नहीं करेंगे
उसके बाद जो गिफ्ट वगैरह जो हमारे बाबू को जो कपड़े वगैरह जो मिले थे तो उसको यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऑर्गेनाइज्ड करूँगी।
फिर वो तो पड़ेगा। अपन साथे
और क्योंकि कपड़े ज़्यादा मिल गए थे बाबू को, तो कुछ कपड़े मैंने घर पे ही रख दिए हैं, क्योंकि वहाँ पे जो function वगैरह पड़ेगा तो वहाँ के लिए वो काम आ जाएगा।
तो अंधेरा है ज़्यादा तो
और कुछ कपड़े मैं अपने साथ यहाँ शहर में लाई हूँ, क्योंकि यहाँ भी कुछ function वगैरह पड़ते हैं, कुछ बाबू पहनेगा, तो इस तरह से करके हम इन इन गिफ्ट का यूज करते हैं। तो ये टिप्स आप भी अपनाइए और जो हमारा पैसे की भी बचत होगी और हमारे जो घर हैं वो भी अच्छे से मैनेज रहेगा। तो यहाँ मैंने दो बैग में गिफ्ट को सारे कर दिए हैं और जो साड़ियाँ वगैरह मिली थी, मैं ये जो ट्रांसपेरेंट बैग है इसको मैं इसमें रख दूँगी। तो इस तरह से करने से जो है सारे जो कपड़े और जो गिफ्ट हैं वो अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड रहते हैं। और ऐसे रखने ट्रांसपेरेंट बैग में रखने से हमें पता चलता है कि कितनी साड़ियाँ हैं, कितनी नहीं हैं। चाहे हम कहीं भी रखें, थोड़ा सा खोलने से हमें पता चल जाता है कि कितने कपड़े उसमें आ जाएंगे और कितने नहीं आ जाएंगे, और फिर हमें ज़रूरत ज़रूरत पड़ने पे वो काम आता है और हमारे पैसे की भी काफ़ी बचत होती है।
सड़िया कैसे बन गया उतना? सड़िया उतना? पीछे तो मिलता है।
तो इस तरह से मैं अपने जो सारे गिफ्ट हैं इस तरह से मैं मैनेज मैंने कर दिया है और कुछ अब ये सारे जो हैं मैं अपने साथ ले आऊँगी। तो इस तरह से मैं अपने रूम का जो है अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड कर दिया गिफ्ट वगैरह को।
पता
और इस तरह से देखिए कितनी अच्छी तरह से मैंने थैला वगैरह अच्छे से लगा दिया है। और जब भी मुझे ज़रूरत पड़ेगा मैं इसमें से ले लूँगी और कुछ यहाँ रख दूँगी वार्डरोब में और कुछ अपने साथ ले आऊँगी। और देखिए रूम मेरा अच्छी तरह से क्लीन हो गया। तो इस ट्रिक्स को आप भी फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले अपने कपड़ों को ऑर्गेनाइज्ड किया जा करें और उसके बाद जो भी गिफ्ट वगैरह मिला है उसको अरेंज करें। इस तरह से करने से काफ़ी सुविधा हो जाती है और हमारा घर एकदम नीट एंड क्लीन दिखेगा। हालांकि अभी मैंने हम लोगों ने गांव का घर पेंटिंग करवाया है तो इसी वजह से और आपको अच्छे साफ साफ दिख रहा होगा। और ये मेरी अलमारी है, वो गांव पे ही रहती है। तो इस तरह से मैंने अपने गांव का टूर जो है किचन टूर और ड्राइंग रूम का टूर दिया हुआ है। और अगर आपने नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और ये थोड़ा सा function का है, जब इसका मुंडन हो रहा था बाबू बहुत रो रहा था, बट किसी तरह हम लोगों ने पकड़ के ये जो है मुंडन करवाया। उसको ये लग रहा था कि मेरे सर पे कुछ चल रहा है, इस वजह से वो ज़्यादा रो रहा था।
तो फिर थोड़ी देर बाद मैं उसको लेके थोड़ा टहलाई कि शांत हो जाएगा, बट वो नहीं हुआ। और फिर किसी तरह हम लोगों ने पकड़ वगैरह के उसको बाबू को मैंने फिर बैठ, मैं बैठी, फिर सबको मैंने सर को पकड़ के फिर उसका मैंने किसी तरह से करवाया। तो आशा करती हूँ कि ये जो ब्लॉग है आपको पसंद आया होगा। और आफ्टर function जो हमारा मेसी रूम रहता है तो उसको हम कैसे ऑर्गेनाइज्ड करें और गिफ्ट को कैसे अच्छी तरह से पैक करके रखें। तो कुछ भी अच्छा लगा होगा तो वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ। और न्यू है तो सब्सक्राइब।